नमस्कार, मेरा नाम Dr. Nikhil Agnihotri है। I am a senior consultant in department of minimal access metabolic and bariatric surgery at Aakash super speciality hospital. आज हम बात करेंगे वज़न बढ़ने के बारे में या मोटापे के बारे में। जैसे कि हम सब जानते हैं कि वज़न बढ़ना एक कॉमन बात है, ये हर एज ग्रुप में कॉमनली आजकल पाया जाता है और इसके ऑब्वियस रीजंस हैं, कारण हैं। आजकल हमारा लाइफस्टाइल, हमारा खाना पीना, ये सब वज़न को बढ़ाता है। आउटडोर गेम्स कम हो गई हैं, समय नहीं मिलता, काम में व्यस्त रहते हैं, इन सब चीज़ों से वज़न बढ़ता है। रेगुलर फिजिकल एक्सरसाइज ना करने की वजह से वज़न बढ़ता है। लेकिन ये वज़न अगर बढ़ते बढ़ते एक सर्टन लेवल क्रॉस कर जाता है, तब इसको हम ओबेसिटी या मॉर्बिड ओबेसिटी बोलते हैं, जो कि जानलेवा भी हो सकती है। मॉर्बिड ओबेसिटी के लिए जो ऑप्शंस हैं, ट्रीटमेंट ऑप्शंस हैं, उसमें बेसिकली Bariatric Surgery है जो कि बहुत काम आती है। ये वज़न लूज़ करने में हेल्प करती है। जो लोग सिर्फ ओवरवेट हैं या ओबीज़ हैं उनके लिए बेरियाट्रिक प्रोसीजर्स नहीं हैं, उनको लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशंस, रेगुलर एक्सरसाइज इन पे रखा जाता है। लेकिन एक सर्टन लिमिट क्रॉस होने के बाद और कोई चारा नहीं बचता और वो फिजिकली कैपेबल भी नहीं रहते कि वो खुद के लिए कुछ कर पाए, तब हम उनको बेरियाट्रिक प्रोसीजर्स ऑफर करते हैं। ये सेफ प्रोसीजर्स हैं, ये सत्तर अस्सी साल पुराने प्रोसीजर्स हैं। फ़र्क सिर्फ इतना है कि पहले ये ओपन होते थे, आज ये लैप्रोस्कोपिक या रोबोटिकली किए जाते हैं, जो कि बहुत ही सेफ तरीका है। और इसका बेनिफिट ये भी होता है कि मरीज़ जो है वो कुछ घंटों के बाद चलना फिरना शुरू कर देता है। मोटापा या मॉर्बिड ओबेसिटी बहुत सारी जानलेवा बीमारियों के साथ आता है, जैसे कि डायबिटीज़, ब्लड प्रेशर, जोड़ों का दर्द, सांस की तकलीफ, sleep apnoea, infertility, polycystic ovaries. तो वज़न कम होने से इन सब से भी उनको निजात मिलती है और इनकी कॉम्प्लिकेशन से भी वो बच जाते हैं। ये जो प्रोसीजर्स हैं ये मेनली या तो रिस्ट्रिक्टिव होते हैं या मैलएब्जॉर्प्टिव होते हैं। रिस्ट्रिक्शन जैसे कि उदाहरण लैप्रोस्कोपिक स्लीव गैस्ट्रेक्टमी या रोबोटिक स्लीव गैस्ट्रेक्टमी, जिसमें कि स्टमक का पोर्शन छोटा कर दिया जाता है। स्टमक बेसिकली वो हिस्सा होता है शरीर का जो शुरुआत में इंटेस्टाइन में जहाँ खाना जाके स्टोर होता है, मिक्स होता है और तकरीबन ढाई से तीन घंटे बाद इंटेस्टाइन में जाना शुरू करता है। जो मैल एब्जॉर्प्टिव प्रोसीजर्स होते हैं उनको, उनमें स्टमक का साइज छोटा करने के साथ साथ उसके साथ इंटेस्टाइन को भी जोड़ा जाता है ताकि खाना सीधा इंटेस्टाइन में जल्दी पहुंच जाए।
ये दोनों प्रोसीजर्स काफ़ी इफ़ेक्टिव हैं। टिपिकली पेशेंट का वज़न चार से छः किलो हर महीने कम होना शुरू हो जाता है और उसकी बीमारियां ख़त्म होनी शुरू हो जाती हैं। वज़न अगर बढ़ रहा है या कंट्रोल में नहीं आ रहा है तो आपको उसके लिए सलाह लेनी चाहिए, पहले डाइटिशियन से सलाह लेनी चाहिए, कोशिश करनी चाहिए वज़न कम करने की और अपने डॉक्टर से ज़रूर मिलना चाहिए, कंसल्ट करना चाहिए ताकि वो आपको बता पाए क्या-क्या कर सकते हैं अपना वज़न कंट्रोल करने के लिए या कम करने के लिए। लेकिन उनसे भी कंट्रोल नहीं होता या एक सर्टन लेवल के बाद फिर वो आपको रिकमेंड करेंगे कि आप बेरियाट्रिक प्रोसीजर्स के बारे में सोचिए। तब आपको बेरियाट्रिक सर्जन से कंसल्ट करना चाहिए, उनके बारे में जानकारी लेनी चाहिए और समझना चाहिए कि ये प्रोसीजर्स कैसे आपको हेल्प कर सकते हैं।